हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ लिटरेचर पर। दोस्तों, आज हम जिस बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम की समरी और क्रिटिकल एनालिसिस डिस्कस करेंगे वह है कमला दास की माय मदर एट 66। लेकिन इस पोएम के बारे में कुछ भी डिस्कस करने से पहले हम इस पोएम की राइटर कमला दास के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जिनका पेन नेम है माधवी कुट्टी। कमला दास का जन्म 31 मार्च 1934 को केरला के मालाबार में हुआ था। कमला दास ने मलयालम के साथ-साथ इंग्लिश लैंग्वेज में भी लिखा है और उन्हें इंडियन फेमिनिज्म राइटिंग के फाउंडेशन फिगर के रूप में जाना जाता है। My mother at 66 Kamala Das की one of the most famous poems में से एक है, जो कि अभी आपके सामने आपके स्क्रीन पर है। और अब हम इस पोएम की समरी डिस्कस करते हैं, तो आइए चलिए शुरू करें। In this poem the poet Kamala Das describes her mother, यानी कि इस पोएम में कमला दास अपनी माँ के बारे में बता रही हैं, उनके बारे में ये डिस्क्रिप्शन दे रही हैं। She says that she is 66 years old. वो कह रही हैं कि उनकी माँ जो है वो 66 ईयर ओल्ड हैं and looks very weak and old, और वो इसी वजह से वो दिखती कैसी हैं, बहुत ही कमज़ोर और बूढ़ी दिखती हैं। When the poet was returning from her parents' home and was on the way to the airport, her mother was with her. तो पोएट यानी कि कमला दास जब अपने पेरेंट्स के घर से एयरपोर्ट जा रही थी वापस लौटते समय, तो उनकी माँ भी उनके साथ थी, वो उन्हें एयरपोर्ट पर ड्रॉप करने के लिए उनके साथ आ रही थी। She noticed her mother who was sitting with her at the back seat of the car. और फिर वो नोटिस करती हैं अपनी माँ को जो कि उनके साथ कार की बैक सीट पर बैठी हुई थी। तो वो क्या देखती हैं, she was sleeping with her mouth open. उनकी माँ जो थी वो सो गई थी, उन्हें नींद आ गई थी और उनका मुंह जो था वो खुला हुआ था। Her face was the colour of ash and looked lifeless. उनका जो चेहरा था वो बिल्कुल ऐश के यानी कि राख के कलर का था। कहने का मतलब है कि उसका बिल्कुल रंग उड़ा हुआ था, बिल्कुल फीका पड़ गया था और बिल्कुल देखने में लाइफलेस लग रहा था, जैसे उसमें जान ही ना हो, बिल्कुल बेजान लग रहा था। This very thought disturbed her so much that she diverted her mind and looked outside the car. और इस विचार ने, इस थॉट ने उनको इतना ज़्यादा डिस्टर्ब कर दिया कि वो कार से बाहर देखने लगी अपने माइंड को किसी दूसरी तरफ डाइवर्ट करने के लिए।
She saw the trees by the road side which seemed to be running. तो जब वो चलती हुई कार से बाहर देखती हैं तो सड़क के किनारे के जो पेड़ हैं वो उन्हें ऐसे दिखते हैं जैसे कि वो दौड़ रहे हों, क्योंकि कार आगे की तरफ बढ़ रही थी, इस वजह से वो पेड़ जो कि अपनी जगह पर खड़े हैं वो इस तरह से दिख रहे थे जैसे कि वो दौड़ रहे हों। There were young children running into the playground. और वो और क्या देखती हैं, वो बाहर देखती हैं कि जो बच्चे हैं वो प्लेग्राउंड में दौड़ रहे हैं। All this symbolize life, energy and happiness. और ये सारी चीज़ें जो हैं वो किन चीज़ों को सिंबलाइज कर रही हैं? वो सिंबलाइज कर रही हैं लाइफ, एनर्जी और हैप्पीनेस को, यानी कि ज़िंदगी को। In contrast to her mother's appearance, जो कि बिल्कुल कंट्रास्ट है, यानी कि बिल्कुल विपरीत है उनकी माँ का जो अपीयरेंस है उसके, यानी उनकी माँ जैसी दिख रही हैं उसके सब बिल्कुल अपोजिट में दिख रहा है। When she reached the airport, और फिर जब वो एयरपोर्ट पहुंच जाती हैं, she again looked at her mother, वो एक बार फिर से अपनी माँ की तरफ देखती हैं, who looked old, जो कि बहुत बूढ़ी दिख रही हैं, एंड डल, और काफ़ी डल दिख रही हैं, like the weak moon in the winter season, जैसे कि जो विंटर सीजन यानी ठंड के मौसम का जो चंद्रमा होता है बहुत कमज़ोर सा, उस तरह की सी वो दिख रही हैं। The poet was surrounded by the same fear that she had during her childhood. और ऐसा देखकर जो पोएट है यानी कमला दास, वो एक बार फिर से उसी डर से घिर जाती हैं जो कि उनके बचपन का डर था। और क्या था उनके बचपन का डर? The fear of losing her mother. ये डर था कि वो अपनी माँ को खो देंगी। She thought that probably this was the last time that she saw her mother alive. तो उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि संभवतः ये आखिरी बार है जब वो अपनी माँ को जिंदा देख रही हैं, जीवित देख रही हैं। Her mother was about to die, और उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे अब जल्दी ही उनकी माँ की डेथ होने वाली है। But then she tried to come out of the sadness and smiled at her mother. लेकिन फिर वो किसी तरह से अपने आप को संभालती हैं, अपने दुख से वो बाहर आती हैं और अपनी माँ की तरफ मुस्कुराते हुए देखती हैं। She said that soon she would see her again, और वो उनसे कहती हैं कि जल्दी ही मैं आपसे फिर मिलूंगी। The poet wanted to be with her mother, यानी कि ये जो पोएट हैं कमला दास, वो अपनी माँ के साथ रहना चाहती हैं एक बार फिर से again, and did not want to lose her. तो वो एक बार फिर से अपनी माँ के साथ रहना चाहती हैं और उन्हें खोना नहीं चाहती हैं। तो दोस्तों ये थी इस पोएम की समरी। अब हम इसके क्रिटिकल एनालिसिस के बारे में बात कर लेते हैं। My Mother at 66 poem is written by Kamala Das and is one of her very popular poems. तो ये पोएम जैसा कि आप जानते हैं कि कमला दास के द्वारा लिखी गई है और उनकी सबसे ज़्यादा पॉपुलर पोएम्स में से एक है।
Kamala Das is famous for capturing the complexities of personal relationship. और कमला दास फेमस हैं किस चीज़ के लिए? जो पर्सनल रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ होती हैं उन्हें अपनी पोएम में कैप्चर करने के लिए, अपनी राइटिंग्स में कैप्चर करने के लिए। She brings out a contradiction in human relationship. और वो जो ह्यूमंस की रिलेशनशिप हैं एक दूसरे से, उनमें वो कंट्राडिक्शन को लाने और उन्हें एक्सप्रेस करने में अपनी राइटिंग में बहुत ही एक्सपर्ट हैं। Throughout the poem she has pictured what emotion a doctor, a daughter feels when she bids farewell to her mother. और इस पूरी पोएम में वो दिखाती हैं कि एक बेटी जो है उसके भीतर क्या इमोशंस होते हैं जब वो अपनी माँ को विदा बोल रही हो, अलविदा बोल रही हो, फेयरवेल बोल रही हो, तो उसके मन में कैसे ख्याल होते हैं, क्या उसकी भावनाएं होती हैं, ऐसा उन्होंने इस पोएम में दिखाया है। She feels sad for her mother and is not able to express her grief. तो ये जो कमला दास हैं वो काफ़ी दुखी हैं। किस वजह से? अपनी माँ को लेकर, उनकी वजह, उनके बारे में सोचकर वो बहुत दुखी हैं, लेकिन वो अपने दुख को एक्सप्रेस करने में, अ, नहीं सक्षम हैं, वो अपने दुख को व्यक्त नहीं कर पा रही हैं। The theme of the poem is ageing, which is the law of nature. इस पोएम की थीम जो है वो एजिंग है, यानी बढ़ती हुई उम्र है, जो कि एक नेचर का, एक कुदरत का नियम है। It also depicts the helplessness and aspiration of young generation. तो इसके अलावा ये पोएम क्या करती है? ये पोएम जो है वर्णन करती है किस चीज़ का? जो यंग जनरेशन है उसकी हेल्पनेस का और उसके एस्पिरेशन का, यानी कि उसकी महत्वाकांक्षाओं और उसकी अभिलाषाओं को ये एक्सप्रेस करती है। It portrays the different stages of life. ये पोएम जो जीवन की अलग-अलग स्टेजेस हैं उन्हें पोर्ट्रे करती है, उन्हें चित्रित करती है। And how everybody grows old and faces various situations that life throws at them. और किस तरह से हर कोई बूढ़ा होता है और अलग-अलग तरह की सिचुएशंस का वो सामना करता है जो कि ज़िंदगी उन्हें दिखाती है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आपने अब तक ये चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी कर सकते हैं, और अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.